So hey guys, welcome back to my video guys. तो आज की वीडियो गाइस हम बात करने वाले हैं पाई के बारे में। वो पाई के बारे में नहीं जी जो 1706 में विलियम जोनस ने मैथमेटिक्स में क्रिएट किया था। आज वो पाई के बारे में बात करेंगे जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के तीन छात्रों ने मिलकर बनाया था मार्च 19 2019 में pi the crypto currency. So guys आज की वीडियो में यही बात करेंगे बिटकॉइन का छोटा भाई pi coin या pi network इसे कैसे अलग करेंसी बनाता है बाकी सारी Cryptocurrency, और इसमें ऐसी क्या खास बात है जो आप इसे इन्वेस्ट करना चाहिए, माइन करना चाहिए। आज की वीडियो में ये सारे डाउट क्लियर करूंगा। मैं भाविक ओझा, आप देख रहे हैं Bhavik Tutorials। Let's get started. Cryptocurrency उसके बारे में तो सुना ही रहेगा, जैसे बिटकॉइन, इथेरियम या सुशी नाम की जो Cryptocurrency है वो सारी Cryptocurrency को बाई करने के लिए यहाँ पे दो मेथड है। आप Cryptocurrency एक्सचेंज प्लेटफॉर्म में जाके उसे आईएनआर से बाई कर सकते हो, इंडियन रुपीज से बाई कर सकते हो, या तो फिर दूसरा मेथड है वो माइन कर सकते हो उसे। तो यहाँ पे जो बाई का मेथड है वो हम लोग साइड में रखते हैं बाई करने का, और यहाँ पे आते हैं माइनिंग के। अब माइनिंग करना है तो यहाँ पे जो आपको एक पावरफुल जीपीयू या पावरफुल सीपीयू चाहिए रहता है गाइस, या एक स्पेशल माइनिंग यूनिट चाहिए रहता है गाइस। तो यहाँ पे जो वो अफोर्डेबल मेथड नहीं है हम लोग के लिए। तो यहाँ पे जो स्टोरी में आता है pi network. Pi network एक ऐसी कम्युनिटी जो आपको अलाउ करती है Cryptocurrency mine करने के लिए अपने mobile के अंदर guys. Yes guys, Pi network जो वर्ल्ड का सेकंड mobile mining सॉफ्टवेयर है, फर्स्ट जो था इलेक्ट्रोनम था, बट उसके बारे में दूसरे वीडियो में बात करेंगे। अब आते हैं pi coin के बारे में। तो यहाँ पे pi network के अंदर आप Cryptocurrency mine कर सकते हो, बट यहाँ पे ट्विस्ट ये है कि यहाँ पे दूसरी कोई Cryptocurrency mine नहीं कर सकते, सिर्फ pi coin mine कर सकते हैं। जैसे बिटकॉइन हो गया तो यहाँ पे आप सिर्फ pi coin mine कर सकते हो, और बाद में जाके आप pi coin को अपने बिटकॉइन के साथ exchange कर सकते हो, जो भी रेट रहेगा मार्केट का उसके ऊपर। तो यहाँ पे जो है ट्विस्ट ये आता है कि यहाँ पे सिर्फ pi coin mine कर सकते हो, बट यहाँ पे pi coin की जो वैल्यू अभी तक डिसाइड नहीं हुई है, क्योंकि pi coin या pi cryptocurrency वो अभी तक मार्केट में लॉन्च नहीं हुई है, इसलिए यहाँ पे उसकी वैल्यू नहीं पता है। बट यहाँ पे मैं आपको एक रीज़न दूंगा कि यहाँ पे क्यों आपको ये pi coin या pi cryptocurrency अभी माइन करनी चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा हिस्ट्री में आते हैं, पीछे जाते हैं टाइम में। तो जब भी कभी Cryptocurrency एक नई नई चीज़ आई थी, जैसे बिटकॉइन सबसे पहला जो Cryptocurrency लॉन्च हुआ था, तो यहाँ पे जो किसी को मालूम नहीं था कि ये जो फ्यूचर में जाके 28 लैक्स तक भी जा सकता है इसकी एक बिटकॉइन की वैल्यू। तो यहाँ पे क्या किया लोगों ने, बिटकॉइन जो स्टार्टिंग में अपने पास माइन करके रख लिया, और अभी जब फ्यूचर में उनकी वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पे वो सारे जो जितने पहले ही बिटकॉइन माइन करके रखा था वो अभी यहाँ पे करोड़पति है, लाखपति है, राइट। तो यहाँ पे कैसे आपको भी एक चांस मिल रहा है कि यहाँ पे अगर आप pi cryptocurrency mine करके अभी अपने रख लेते हो या जमा कर लेते हो एक पर्टिकुलर अमाउंट, और फ्यूचर में जाके वो जब मार्केट या मेन नेट में आएगा, जब लॉन्च होएगा, तो यहाँ पे जो वो मे बी इसकी वैल्यू इतनी चली जाए कि आपको रातों रात लखपति बना दे। तो यहाँ पे अभी pi cryptocurrency की वैल्यू जो है वो अभी तक ज़ीरो ही है। अभी यहाँ पे जो मैं अभी बता देता हूँ क्यों ज़ीरो है, यहाँ अभी क्यों अभी तक pi cryptocurrency आई नहीं है। तो यहाँ पे जो Cryptocurrency है, pi cryptocurrency को बनाने वाले जो फाउंडर्स है, यानी तीन जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे, उन्होंने ये जो pi cryptocurrency बनाई है। अब यहाँ पे जो इन्होंने बोला है कि यहाँ पे तीन फेज इन्होंने डिसाइड किए है गाइस। पहला फेज जो Cryptocurrency है pi cryptocurrency को डिज़ाइन करना, दूसरा जो फेज था वो टेस्ट नेट पे इसे माइन करना, और तीसरा जो फेज था वो उसे मेन नेट पे इसे लॉन्च करना। मेन नेट यानी मार्केट में आप उसको लॉन्च करना बेसिकली। तो यहाँ पे जो अभी तक सिर्फ ये फेज टू में है, यानी टेस्ट नेट पे आप इसे माइन कर सकते हो, यहाँ इसे exchange नहीं कर सकते, यहाँ किसी को भेज सकते हो, ये सिर्फ आपके mobile एप्लीकेशन या पाई एप्लीकेशन के अंदर रहेगी। तो ये एक और बात बता दूं कि यहाँ पे जो mobile ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, और आज के वीडियो में मैं आपको पूरा सेटअप गाइड दूंगा कैसे आप अपने mobile के अंदर इसे इंस्टॉल करके इसे सेटअप कर सकते हो और इसे माइन कर सकते हो। यहाँ पे मैंने almost hundred Pi cryptocurrency mine करके रख दी ऑलरेडी, और जब भी इसे मेन नेट पे लॉन्च होगी तो मैं भी इसकी वैल्यू आगे बढ़ के बहुत हो जाए और मैं रातों लखपति बन जाऊँ। आप भी ट्राई करो, मैं भी आप भी लखपति बन सकते हो। ये एक और चांस मिल रहा है, आप रिग्रेट नहीं करोगे कि आपने बिटकॉइन पे माइन नहीं किया था गाइस। तो अभी चलते डायरेक्ट सेटअप पे, कैसे इसे सेटअप करना है आपके mobile पे। तो let's get started. So कैसे कोई लंबा सेटअप गाइड नहीं होने वाला, बहुत ही छोटा सेटअप गाइड होने वाला, फटाक से सेटअप हो जाएगा। प्ले स्टोर से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो या आपके एप्पल स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हो। बेसिकली डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करने के बाद ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो एक कोड देने की ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वो कोड लगना है। और यहाँ पे पहले तो आप अपना फेसबुक या फ़ोन नंबर से आप रजिस्टर कर सकते हो। यहाँ पे मैं अपना फ़ोन नंबर से फटाक से जो रजिस्ट्रेशन वो कंप्लीट कर लेता हूँ। तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद आपको ऐसा कुछ सिंबल दिखेगा। अभी मेरा जो ओरिएंटेशन है वो रोटे मैं लैंडस्केप में हूँ, इसलिए आपको थोड़ा अलग दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे आपको जो वो नंबर सेटअप करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड और सेटअप करने का ऑप्शन आएगा। पासवर्ड जल्दी से सेटअप कर लेते हो। तो पासवर्ड जो ऐसा ना सेटअप करना जो आप भूल ना सको, क्योंकि यहाँ पे जो पासवर्ड मेन रोल प्ले करता है, आप फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन यहाँ पे शायद ना रहे बाद में, तो अब यहाँ पे पासवर्ड सेट करना बराबर से। तो मैं फटाक से सेटअप कर लेता हूँ। तो सेटअप करने के बाद यहाँ पे जो आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन फिल करना पड़ेगा, अपना जो नॉर्मल जो क्रिएट करते हैं अकाउंट उसके लिए उतना ही इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया, फटाक से मैं भी फिल कर लेता हूँ। तो जैसे आपका सेटअप खत्म हो जाएगा तो यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा वो इनवाइट कोड का आएगा। अगर आप इसे इनवाइट कोड नहीं डालोगे या रिफर कोड नहीं डालोगे तो यहाँ पे जो आपका आगे बढ़ने नहीं वाला, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट वो रिटर्न लॉगिन पेज पे लेके जाएगा गाइस। तो यहाँ पे जो इनवाइट कोड ज़रूरी है, तो यहाँ पे मैंने नीचे अपना इनवाइट कोड डाल दिया, आप जाके चेक कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपके सामने भी डाल देता हूँ, वो है डार्क डेड पूल वन, यहाँ पे D A R K dead pool और वन, ये आपको बिना स्पेस के डालना है गाइस, और सबमिट पे क्लिक करना है तो ये आगे बढ़ेगा, ना तो आप डायरेक्ट लॉगिन पेज पे चलोगे जाओगे। और यहाँ पे जो देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे जो वन पाई जो already one Pi cryptocurrency already earn कर चुका हूँ, क्योंकि मैंने रिफर से ज्वाइन किया था। और यहाँ पे अभी आपको जो यहाँ पे ऑप्शन दिया है टैप करने का, तो यहाँ पे आपको टैप करना है बेसिकली, और जो आपका माइनिंग स्टार्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पे आपको करना क्या है, बेसिकली हर ट्वेंटी फोर आवर्स में आके एक बार ये एप्लीकेशन खोलना है और यहाँ पे टैप करना है। और यहाँ पे मैं थोड़ा टूर दिखा देता हूँ आपको। बेसिकली यहाँ पे आपको बैलेंस दिखेगा, यहाँ से आप आपका चैट भी कर सकते हो। और यहाँ पे आप जो अपने आपके नीचे और आपके रिफर कोड से और कितने जनों ने ज्वाइन किया है वो भी यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं और यहाँ पे टैप करना है।
और यहाँ पे जो आपको दो तीन चीज़ें मैं बताना चाहूँगा, तो यहाँ पे पेयोनियर का मतलब आप हो, यानी जो बेसिकली हर ट्वेंटी फोर आवर्स में आके क्लिक करते हैं, यानी आपको क्लिक करना। और यहाँ पे कंट्रीब्यूटर का जो सेक्शन है वो तीन दिन माइन करने के बाद, या तीन दिन लगातार आप माइन करोगे उसके बाद ये जो कंट्रीब्यूटर का सेक्शन खुलेगा और आपको एक्स्ट्रा पाई जो है हर माइन कर सकते हो। और एम्बेसडर का मतलब यानी आप जो आपके नीचे जो जितने जन ने और ज्वाइन किया है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो नोड का मतलब यहाँ पे बेसिकली अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है, बट फिर भी ये जो टेस्टिंग पीरियड पे नोड का एक नोड मीन्स एक ऐसा सॉफ्टवेयर है pi network का जो आप अपने कंप्यूटर में डाल के कंप्यूटर में भी माइन कर सकते हो बेसिकली। तो यहाँ पे जो मैं अभी वो दूसरे कोई वीडियो में बताऊँगा। तो यहाँ पे मैं आपको बेसिक से बेसिक चीज़ें बता देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा, यहाँ पे आपको चैट कर सकते हो अगर आपके नीचे जो भी काम करता रहेगा, यहाँ अपने जो रिफल कोड से जो जितने भी जन ज्वाइन हुए रहेंगे वो यहाँ पे देख सकते हो। उसके नीचे आपको टोटल नंबर्स ऑफ पीपल दिखेंगे और यहाँ पे आपको हर इसके नीचे यहाँ पे आपको हर एक ना ट्वेंटी फोर आवर्स में आके क्लिक करना है, जो कि यहाँ पे ग्रीन कलर का बटन है वो। और यहाँ पे मैं आपको तीन लाइन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको थोड़ी बहुत चीज़ें ऑप्शन दिखे मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, जो कि होम है, आपका ये होम पेज है। पी आई यूटिलाइज यानी पाई यूटिलाइज यानी पाई के जितने भी एप्लीकेशन जो फ्यूचर में लॉन्च हो गए, यानी जो वॉलेट हो गए या कोई भी cryptocurrency exchange प्लेटफॉर्म वो यहाँ पे दिखेंगे। ऑन पाई यानी आपको बेसिकली आपका दिखा देगा, ब्रेकडाउन दिखा देगा कितने घंटे में आप कितना अर्न कर रहे हो। अभी तो सिर्फ मैं zero point one zero pi per hour की स्पीड से मैं अर्न कर रहा हूँ। और अगर मैं ज़्यादा करना चाहता हूँ तो यहाँ पे बेसिकली कंट्रीब्यूटर ऐड कर सकते हो, यहाँ पे आपके नीचे और रिफल्स ला सकते हो। तो यहाँ पे मैंने नीचे कोड दिया, आप जाके अगर सपोर्ट करना चाहते हो तो ज़रूर डाउनलोड करना ये मेरे लिंक से। और यहाँ पे नीचे गई अर्निंग टीम देख सकते हो, अर्निंग टीम बेसिकली तो अर्निंग टीम के अंदर भी आपको कितने पब्लिक जो माइन माइन कर रहे हैं वो दिखा रहे हैं। अगर कोई भी इनएक्टिव है माइनर तो यहाँ पे आप पिंग इनएक्टिव पे क्लिक कर सकते हो, यानी जो भी माइन नहीं कर रहा प्रॉपरली तो उसको एक मैसेज जाएगा कि माइन करो बेसिकली। और यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे आपको रूल्स में पढ़ सकते हो, चैट है और नोड है। और यहाँ पे जो एक फीचर ऑप्शन है वो है वाइट पेपर का। वाइट पेपर बेसिकली ये पूरा pi cryptocurrency का एक थियरी है, उसको आप जाके पढ़ कर सकते हो, जैसे कितने फेजेस है एक्सेट्रा, किसने बनाया और एक pi cryptocurrency है क्या एक्चुअली में, वो सारी चीज़ें यहाँ पे वाइट पेपर के अंदर मालूम पड़ जाएगी गाइस। सो बस गाइस इतना ही सेटअप था, होप ये चीज़ आपको अच्छी लगी है। अगर इसमें और वीडियोस चाहते हो cryptocurrency कैसे माइन करे कंप्यूटर में और या कोई सॉफ्टवेयर कोई हार्डवेयर पे कैसे माइन करे देखना चाहते हो तो ज़रूर मेरे को कमेंट करना, मैं और वीडियो से ज़रूर लाऊंगा। और होप अच्छा लगा तो लाइक मारो, नए हो तो सब्सक्राइब करके आना। मैं मिलता दूसरे वीडियो पे। Peace out.